प्रणाम। आज के क्लास में हम अभ्यास पुस्तिका यानी आपकी जो वर्क बुक है, व्याकरण का भाग, वर्क बुक अभ्यास पुस्तिका में जो सर्वप्रथम जो मुख्य भाग दिया गया है, VAKYA SHUDDHA KIJIYE। ये जो VAKYA SHUDDHA KIJIYE आपको चार मार्क्स के लिए आता है, जो आपके वर्क बुक में है और वर्क बुक में आपके साठ उदाहरणों द्वारा वाक्य शुद्ध करने के लिए कहा गया है। तो आज के क्लास में हम उन सिक्सटी एग्जाम्पल्स को देखेंगे, उन साठ उदाहरणों को देखेंगे जो परीक्षा में सिर्फ चार मार्क्स के लिए आते हैं। तो हम इसकी जानकारी प्राप्त करेंगे। नमस्ते, आज के क्लास में आपका स्वागत है। व्याकरण का भाग, अभ्यास पुस्तिका, VAKYA SHUDDHA KIJIYE। आपको वर्क बुक में जो सिक्सटी एग्जाम्पल्स हैं, उन एग्जाम्पल्स को आज के क्लास में पढ़ना है और उसको लिखित रूप में वर्क बुक में प्रैक्टिस करना है। तो सर्वप्रथम जानेंगे कि शुद्ध वाक्य क्या है। तो उत्तर है, वाक्य में लिंग, वचन, पुरुष, काल, कारक आदि का क्रिया के साथ ठीक-ठीक मेल होना चाहिए, तभी वाक्य शुद्ध होता है। तो लिंग यानी दो लिंग है, जैसे पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। क्रिया के साथ अगर पुल्लिंग शब्द है तो वहाँ पर पुल्लिंग ही आना चाहिए। अगर पुल्लिंग की जगह पे स्त्रीलिंग की क्रिया लगेगी तो क्रिया के साथ अलग-अलग हो जा, अलगा हो जाएगा, क्रिया के साथ अलग मेल होगा, गलत होगा। उसी तरह वचन, एक वचन और बहुवचन, ऐसे दो वचन हैं। अगर आप देखेंगे एक वचन की जगह पर अगर क्रिया में बहुवचन है तो यह शुद्ध वाक्य हो जाएगा। उसी तरह पुरुष है, काल है, तीन काल है, कारक हैं, आठ कारक हैं आदि का क्रिया के साथ ठीक-ठीक मेल होना है। अगर का की जगह की कारक लग गया तो गलत हो जाएगा, के लिए की जगह पर अगर के द्वारा लगाया गया तो गलत हो जाएगा। तो इस तरह से वाक्य में लिंग, वचन, पुरुष, काल, कारक आदि का क्रिया के साथ ठीक-ठीक मेल होना चाहिए। तो इस तरह से वाक्य शुद्ध किया जाता है। एक उदाहरण मैं आपको यहाँ पे समझाना चाहती हूँ। जैसे राम और सीता गा रही हैं। तो देखिए इस वाक्य में राम और सीता गा रही है, क्रिया हुई है, गा रही है। कैसे दोनों अगर स्त्रीलिंग रूप होते तो वह गा रही है होता। अब दूसरे इसमें हम देखेंगे राम और सीता गा रहा है, अगर कि दोनों पुल्लिंग होते तो गा रहा है ठीक होता। अतः शुद्ध वाक्य होगा राम और सीता गा रहे हैं, यह बहुवचन रूप में है तो क्रिया क्या हो जाएगी, बहुवचन रूप की क्रिया हो जाएगी। तो इस तरह से हम कुछ साठ एग्जाम उदाहरण यहाँ पर आज की क्लास में देखेंगे। पहला उदाहरण, तुम तुम्हारे घर जाओ। उत्तर, तुम अपने घर जाओ। यहाँ पर ये घर तुम्हारा नहीं होता, अपना होता है। तो तुम तुम्हारे घर जाओ नहीं आएगा, बल्कि तुम अपने घर जाओ। दूसरा जो वाक्य है, दूसरा जो वाक्य है, वह धीमे स्वर में बोली। यहाँ पर विशेषण लगेगा, स्वर के लिए विशेषण लगे, क्या लगेगा, धीमी क्या सही है? तो उत्तर होगा वह धीमे स्वर में बोली, धीमे स्वर में बोली। तीसरा उदाहरण है, मेरे को अपना काम बहुत पसंद है। तो बताइए इसमें कौन सा शब्द गलत है, अशुद्ध है? गलत है नहीं, अशुद्ध। मेरे को, मेरे को, तेरे को, ये मुंबई भाषा है, मुंबई की भाषा है और मुंबई में वहाँ पर कुछ इस तरह से बोला जाता है जो अशुद्ध है हिंदी व्याकरण में। मेरे को मुझे, तेरे को तुझे, तो मेरे को कुछ जगह पे आपको शुद्ध सही वाक्य शब्द लिखना है, मुझे अपना काम बहुत पसंद है। चौथा उदाहरण, श्याम ने संतोष का सांस ली। यहाँ पर कारक की गलती है, श्याम ने संतोष की सांस ली। पांचवा उदाहरण, बालक ने रोटी खाया। रोटी स्त्रीलिंग रूप होने की वजह से क्रिया भी, क्रिया में भी स्त्रीलिंग रूप आना है, जैसे बालक ने रोटी खाई। उदाहरण छः, यह एक ऐतिहासिक घटना है। सॉरी, यह एक ऐतिहासिक घटना है। प्यारे विद्यार्थियों, ऐतिहासिक ये शब्द नहीं है हिंदी के डिक्शनरी में, इतिहास करके शब्द हैं, लेकिन जब शब्द यहाँ पर ठीक शब्द आएगा, यह एक ऐतिहासिक घटना है।
नेक्स्ट अगला उदाहरण, सातवां उदाहरण, भैंस का ताकतवर दूध होता है। अब हम देखिए, एक वाक्य में कर्ता, कर्म और क्रिया होता है, उसको हमको सही ढंग से मेल करना होता है, लगाना पड़ता है। जैसे भैंस का ताकतवर दूध होता है, भैंस का दूध ताकतवर होता है, ये सही तरीका है। अध्यापक जी पढ़ा रहा है, अध्यापक जी आदर सूचक शब्द है, तो उनके लिए हम एक वचन में बात नहीं कर सकते, तो सही वाक्य होगा अध्यापक जी पढ़ा रहे हैं। श्यामा ने कहानी सुनाई, सुनाया, ये अशुद्ध वाक्य है। जब कहानी यह स्त्रीलिंग रूप है तो क्रिया भी स्त्रीलिंग रूप में ही आएगी। उत्तर, श्यामा ने कहानी सुनाई। प्रश्न दस, मैं विश्वविद्यालय को जा रहा हूँ। यहाँ पर का को एक कारक एक्स्ट्रा के रूप में आया है। मैं विश्वविद्यालय जा रहा हूँ, को लिखने की ज़रूरत ही नहीं है। प्रश्न ग्यारह, सुनिए अंदर चले जाओ। जब हम आदर सूचक शब्द सम्मान के लिए सुनिए देते हैं तो क्रिया में भी क्या आना चाहिए? आदर सूचक शब्द ही आना चाहिए। सुनिए अंदर चले जाइए, ये सही उत्तर होगा। बारहवां प्रश्न, यह किताब किसका है? उत्तर, यह किताब किसकी है? तेरहवां प्रश्न, यहाँ ताज़ा भैंस का दूध मिलता है। कर्ता, कर्म और क्रिया सही ढंग से आपको लगाना है। यहाँ भैंस का ताज़ा दूध मिलता है। चौदहवां प्रश्न, रोगी को काट कर सेब खिलाओ। देखिए, आप रोगी को कट करके सेब खिलाएंगे, रोगी को सेब काट कर खिलाओ और अथवा सेब काट कर रोगी को खिलाओ, ये सही उत्तर होगा। पंद्रहवा उदाहरण, आप खाना खाओगे, आप खाना खाएंगे, ये सही है। प्रश्न सोलह, मेरा प्राण बेचैन है, मेरे प्राण बेचैन है। प्रश्न सत्रह, लाल बहादुर शास्त्री का देश सदा आभारी रहेगा। उत्तर, देश सदा लाल बहादुर शास्त्री का आभारी रहेगा। प्रश्न अठारह, लता ने आम को खाती थी। आप कुछ इस तरह से इसको कह सकते हैं, लता ने आम खाया या लता आम खाती थी। उन्नीसवां प्रश्न, मेरा काली घोड़ा खो गया। उत्तर, मेरा काला घोड़ा खो गया। प्रश्न बीस, मैं आप पर इज्जत करता हूँ। गलत कारक, मैं आपकी इज्जत करता हूँ, पर नहीं आएगा, की आएगा।
प्रश्न इक्कीस, रमा ने पढ़ती है, यहाँ ने कारक की आवश्यकता नहीं है, रमा पढ़ती है। प्रश्न बाईस, मेरा तो प्राण निकल गया। उत्तर, मेरे तो प्राण निकल गए। प्रश्न तेईस, कोई ने मेरी पुस्तक देखी? कोई ने नहीं, किसी ने मेरी पुस्तक देखी? प्रश्न चौबीस, यहाँ लोग ईमानदार और उदार रहते हैं। उत्तर, यहाँ के लोग ईमानदार और उदार रहते हैं। प्रश्न पच्चीस, वह गाने की कसरत कर रहा है। देखिए, हम गाने की एक्सरसाइज नहीं करते, बल्कि गाने का रियाज करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। वह गाने का अभ्यास कर रहा है या वह गाने का रियाज कर रहा है। तुम जा सकते हैं। देखो ट्वेंटी सिक्स एग्जाम्पल, तुम जा सकते हैं नहीं, तुम जा सकते हो। क्रिया आएगी हो ना कि है। प्रश्न सत्ताईस, लड़की ने पत्र लिखी। उत्तर, लड़की ने पत्र लिखा। प्रश्न अट्ठाईस, रोहन को पूछो। को कारक नहीं आएगा, रोहन से पूछो। प्रश्न उनतीस, वह पैदल से गया है, वह पैदल गया है। प्रश्न तीस, कोयल डाली में बैठी है। गलत कारक, कोयल डाली पर बैठी है। इकतीसवां प्रश्न, मेरे पास पचास रुपये हैं। मेरे पास केवल पचास रुपये हैं, ये सही उत्तर होगा। प्रश्न बत्तीस, महेश और संगीता हमारे यहाँ आएगा। देखो, महेश और संगीता दो लोग हैं, बहुवचन रूप में आएगा, काल है भविष्य काल। महेश और संगीता हमारे यहाँ आएँगे। प्रश्न तैंतीस, सुमन माधव का पुत्री है। उत्तर, सुमन माधव की पुत्री है। कृपया से मेरा नाम भी लिख लीजिए, कृपया मेरा नाम भी लिख लीजिए, ये सही वाक्य है। प्रश्न पैंतीस, इसके बाद वे वापस लौट गए। इसके बाद वे लौट गए। देखो, दो दो बार वहाँ पर वापस और लौटना दोनों का मीनिंग एक ही है, तो इसके बाद वे लौट गए। आप उसको ऐसे लिख सकते हैं, इसके बाद वे लौट गए। प्रश्न थर्टी सिक्स, छत्तीस, शत्रु मैदान से दौड़ खड़ा हुआ। शत्रु शत्रु मैदान से भाग खड़ा हुआ, दौड़ना नहीं भागना कहते हैं।
सत्ताईस, मैं आपका दर्शन करने आया हूँ। नॉट आपका, मैं आपके दर्शन करने आया हूँ। प्रश्न अड़तीस, मैंने मकान बनवाने के लिए मैसूर जाना है। मैंने मकान नहीं, मुझे मकान बनवाने के लिए मैसूर जाना है। प्रश्न उनतीस, सुरेश की चाची जी बीमार पड़े हैं। उत्तर, सुरेश की चाची जी बीमार है। प्रश्न चालीस, मैं नया पोशाक पहनूँगा। मैं नई पोशाक पहनूँगा, ये सही तरीका है। प्रश्न इकचालीस, बच्चों से गुस्सा ना करो। उत्तर, बच्चों पर गुस्सा ना करो। प्रश्न बयालीस, मेले में अनेकों दुकानें थी। तो यहाँ पर देखिए, मेले में अनेक दुकानें थी, एक का बहुवचन रूप अनेक होता है, अनेकों नाम का शब्द यूज ही नहीं होता है, तो इसके लिए मेले में अनेक दुकानें थी। तुल-, तुलसीदास ने रामचरितमानस का रचना की। उत्तर, तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की, ये सही उत्तर है। चवालीसवां प्रश्न, मेरा नाम श्री महेंद्र कुमार जी है। मेरा नाम महेंद्र कुमार है। जब हम, अ, किसी को वाक्य में जब वो शब्द, अ, इसका प्रयोग करते हैं तो श्री और जी का उपयोग नहीं करते हैं। मेरा नाम महेंद्र कुमार है। प्रश्न पैंतालीस, सरदार वल्लभ भाई पटेल लौह पुरुष कहा जाता है। सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष कहा जाता है। प्रश्न छियालीस, एक दूध का गिलास दो। कर्ता कर्म क्रिया सही तरीके से हमको लगाकर इसको लिखना है। एक गिलास दूध दो। प्रश्न फोर्टी सेवन, सैंतालीस, किसी भी आदमी को भेज दो। उत्तर, किसी आदमी को भेज दो। प्रश्न फोर्टी एट, कॉफ़ी में कौन पड़ गया है? कौन नहीं, कॉफ़ी में क्या पड़ गया है? प्रश्न फोर्टी नाइन, उसे बहुत गुस्सा आती है। उसे बहुत गुस्सा आता है। प्रश्न पचास, मैंने मेरी कलम अपने मित्र को दे दी। उत्तर, मैंने अपनी कलम मित्र को दे दी। प्रश्न इक्यावन, जंगल में बड़ा अंधकार है। उत्तर, जंगल में बड़ा नहीं, घना अंधकार है। प्रश्न बावन, बाजार गए हैं पिताजी। कर्ता कर्म व्यवस्थित रंग से लिखिए, पिताजी बाजार गए हैं। प्रश्न तिरपन, चरखा काटना चाहिए, चरखा चलाना चाहिए अथवा सूत काटना चाहिए, इस तरह से आप लिख सकते हैं। प्रश्न चौपन, वह बिल्कुल भी बात करना पसंद नहीं करती, वह बात करना पसंद नहीं करती। प्रश्न पचपन, पचपन, मुझको घबराना पड़ा, मुझे घबराना पड़ा। प्रश्न हाँ पचपन, मुझको घबराना पड़ा, मुझे घबराना पड़ा। प्रश्न छप्पन, वह कमर कसा बैठा है, वह कमर कसे बैठा है। प्रश्न फिफ्टी सेवेंथ सत्तावन, पंद्रह अगस्त का भारत के इतिहास में बहुत महत्व है। देखिए फिर से इधर कर्ता कर्म आपको ठीक से लिखना है। क्रिया, भारत के इतिहास में पंद्रह अगस्त का बहुत महत्व है। प्रश्न अट्ठावन, अध्यापक बच्चों को बुलाया, अध्यापक ने बच्चों को बुलाया। प्रश्न फिफ्टी नाइन, हम तीन भाई हूँ, क्रिया हूँ नहीं आएगी, मैं आता है, एक वचन की क्रिया है हूँ, बहुवचन की क्रियाएं हैं, यहाँ पर तीन हैं तो बहुवचन रूप हम तीन भाई हैं। प्रश्न साठ, अपनी काम स्वयं करो, उत्तर अपना काम स्वयं करो। तो इस तरह से VAKYA SHUDDHA KIJIYE आपने पी वन में भी पढ़ा है, यहाँ पर आपको साठ उदाहरण द्वारा समझाया गया है कि वाक्य शुद्ध कैसे करते हैं। तो इस प्रकार इसका अभ्यास कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए और इसकी तैयारी कीजिए। बोर्ड में ये चार मार्क्स के लिए पूछा जाता है। तो आज के क्लास के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।